आज महादेव के चरणों में मैं सपरिवार आया हूं। हमारी पत्नी, हमारी बिटिया आई है, रीवा किशन है, प्रीति शुक्ला हैं। और आज इतना मन प्रसन्न है कि आज मैं हमेशा सोमवार को आता था। यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी को मैं कोटि कोटि नमन करता हूं। समस्त भारत के सामने इस महादेव के चरणों से मैं उनको नमन करता हूं कि उन्होंने धन्य कर दिया, इसकी भव्यता को पूरे विश्व को जना दिया। आज इतनी पब्लिक है, इतनी भीड़ है कि आज पूरा प्रशासन यहाँ लगा है कि इस भीड़ को कंट्रोल कैसे किया जाए। तो ये जो भक्ति, शिव भक्ति, मैं शिव भक्त हूँ, शिव भक्ति का जो एक रूप आज मैंने यहाँ देखा, एक महासागर माँ गंगा से जुड़ते हुए शिव जी, ये बड़ा अद्भुत मंजर था। तो मैं समस्त भारत की ओर से अपने प्रधानमंत्री यशस्वी मोदी जी को, जो स्वयं एक शिव भक्त हैं, मैं आपको धन्यवाद देता हूं। और साथ में कहता हूं, नमः पार्वती पते हर हर महादेव। आज काशी फेस्टिवल का आगाज हो रहा है, इससे UTTAR PRADESH की भव्यता और बढ़ेगी। पूरा विश्व जानेगा कि UTTAR PRADESH में क्या क्या लोकेशंस हैं, शूटिंग्स हैं। आज कल सब्सिडी बांटी जाएगी करीबन 40 करोड़ से ज़्यादा, उसमें हिंदी फिल्में भी हैं, भोजपुरी फिल्में भी हैं। कल बड़े बड़े दिग्गज कलाकार आज आ चुके हैं, कल और आएंगे। और ये आगाज करता है एक अच्छी सरकार का, पूज्य महाराज जी की सरकार का। फिल्म बंधु को मैं धन्यवाद दूंगा। केंद्र सरकार से इंफॉर्मेशन डायरेक्टर अनुराग सिंह ठाकुर को मैं मंत्री जी को धन्यवाद दूंगा। केंद्र और राज्य सरकार के मिलन से काशी फेस्टिवल हमारे सांसद, हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी के यहाँ धरती पर काशी में हो रहा है, महादेव की धरती पे हो रहा है। ये बहुत बड़ी एक व्यवस्था है। मैं आप समस्त इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया को धन्यवाद देता हूं और आप इसकी जानकारी करिए, क्योंकि आने वाले समय में हमारे बच्चों को रोजगार मिलेगा। यहाँ फिल्म सिटी होगी, यहाँ शूटिंग होगी, यहाँ के बच्चों को Ravi Kishan की तरह दौड़ना नहीं पड़ेगा, स्ट्रगल नहीं करना पड़ेगा। मेरे बच्चे यहाँ पर ही रहेंगे अपने माता पिता के पास और फिल्म उद्योग में भी काम करेंगे। उसी को बढ़ावा देने के लिए काशी फेस्टिवल की शुरुआत हो रही है।
Ravi Kishan जी, जिस तरीके से सपा के कुछ गरीबी लोगों के यहाँ छापेमारी हुई है और पैसे बरामद हुए हैं, क्या मानते हैं इसके?
ओमिक्रॉन का खतरा बढ़ता जा रहा है।
देखिए, 370 करोड़ रुपया, जितना 370 करोड़ रुपया मंदिर में भव्यता में लगा, 270 करोड़ रुपया वहां कन्नौज से रिकवर हो गया, कानपुर से रिकवर हो गया। दीवारों से पैसे निकल रहे हैं, पाइप प्लास्टिक के टीना से पैसे निकल रहे हैं, इत्र में से बदबू आ रही है। जो इत्र था खुशबू फैलाने के लिए, उसमें पता चला काला धन छिपा हुआ था। इससे पता चलता पिछली सरकार में कितना पीट के पैसा लूटा गया।
पिछली सरकार में कैसे गरीब जनता के पैसों को नोचा गया, जो जनता में आज भव्यता देनी थी, ये भव्यता इन लोगों को करनी थी जब 20-20 साल इनकी सरकार थी। ये मंदिर बाबा विश्वनाथ, प्रभु राम के बारे में, एक्सप्रेसवे के बारे में, फर्टिलाइज़र के बारे में, एम्स के बारे में, मेडिकल कॉलेज के बारे में, एजुकेशन सिस्टम के बारे में, 35 किलो अनाज के बारे में, फ्री वैक्सीन के बारे में, 6000 रुपया किसान के खाते में देने के बारे में, शौचालय देने के बारे में, ये सारी सुविधाएं कभी नहीं मिली। तो 70 साल ये लोग क्या किए, 20 साल सपा क्या की, बसपा क्या की, कांग्रेस क्या की, और यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी आए और ये राम राज्य बन गया। मेरा भारत सोने की चिड़िया बनने जा रहा है। आने वाले समय में एक बहुत बड़ा सुपर पावर मेरा भारत बनेगा। आप लोग का आशीर्वाद रखें। भारतीय जनता पार्टी कथनी करनी में अंतर नहीं है। पूज्य महाराज जी को दोबारा मुख्यमंत्री बनाना है, यही गुहार करने में महादेव की मंदिर आया था। महादेव से आज मैंने माना कि बहुमत की सरकार 300 पार करना है। महादेव दोबारा मेरे पूज्य महाराज जी को भारतीय जनता पार्टी की सरकार को दोबारा लाना है। और ये विकास की गंगा जो बह रही है, ये माफियाओं पे जो बुलडोजर चल रहा है, ये निरंतर चलता रहे। और ये गुंडे लोगों को हम लोग जेल में रखें या परलोक में रखें, लेकिन उन लोगों को अब UTTAR PRADESH को, ये जो ये राम राज्य का प्रदेश है, अब इसका नाश करने के लिए नहीं देंगे। मैं समस्त भारत को, समस्त UTTAR PRADESH को, मैं सांसद गोरखपुर Ravi Kishan निहोरा करत ही, ये जैसे निवेदन करत ही कि भैया हो, मुख्यमंत्री पूज्य महाराज जी के बनाई बहुत जरूरी बा, बहुमत के सरकार चाहिए, यह निहोरा बा। और यह लिए हम आज परिवार समेत जा पूरा निवेदन करे आले।